नमस्कार दोस्तों, लिफाफा बनाने के लिए मुझे ज़र्त होगी कहींची की और ग्लू की और एक E-4-Side का मैंने पेपर लिया हुआ है इस E-4-Side का पेपर को मैं चार टुकणों में बांटने वाला हूँ चार टुकणों में से दो टुकणों में मैं एक अलग टाइप का लिफाफा बनाऊंगा और दो टुकड़ों से अलग टाइप का यानि कि वर्टिकल होरिजन्टल तो देखे इसको मैं काट रहा हूँ बीच से एफ फोर्साइज का पेपर है इसको मैं बीच से काट रहा हूँ इसके बाद इन दो पेपर को भी बीच से में काटने वाला हूँ तो इस तरह से ये चार बराबर टुकड़े मों बैट जाएंगे एफ फोर्साइज का पेपर और इसमें से हम अब इसको लिफाफा बनाएंगे तो बहुत ही सरल बीधी से बनाना है आसान है तरीका देखे इस तरह से इसको बराबर फोल्ड कर लीजिए दो पेपर मैंने लिया हुआ है हाथ में अपना तो बराबर एक का उपर एक जो फोल्ड है एक दूसरे को उपर में होना चाहिए इस तरह से इसके बाद कैची की साहता से इसके चारों कोनों को इस तरह से काट लेना है ध्यान से देखिए बहुत ही आसान है चारों जो कोना है उसको बराबर बराबर इस तरह से काट लेना है जब हम इन चारों कोनों को काट लेते हैं तो ये इस तरह से नजर आता है अब इसको हमको इस तरफ से हलका तिर्चा करके काटना है देखिए थोड़ा सा नीचे के और डाउन करके और जो कटिंग भाग है उस और उपर होना चीए इस तरह से थोड़ा सा तिर्चा काटना है चारो और यही परक्रिया अपनाना है यहां में भी थोड़ा सा उसी के बराबर ही अनुमान लगा कर काट लेना है इस और हो गया अब यह दूसरी और भी मैं उस तरह से इसको काट रहा हूँ तो इस तरह से चारो और इसको काट लेना है जब चारो और काट लेते हैं तो आपका जो लिफाफा बनाने का जो परफॉर्मा या डाइग्राम है वो कम्पलीट हो जाता है अब इसको फोल्ड कर लेना है इस तरह से एक का उपर एक और एक साइड का मुग को बंद कर देना है तो जिस साइड आपको थोड़ा अच्छन नजर आ रहा है उस साइड को छोड़कर दूसरी और से आप उसको फोल्ड कर लें तो इस तरह से एक लिफाफा बन गया है दूसरे वाले कटिंग को भी उसी तरह से हम फोल्ड कर लेंगे और एक भाग को हम उसका मुँँ बंद कर देंगे एक भाग की और से तो इस तरह से ये दूसरा लिफाफा भी रेडी हो गिया है अब हम गुलू की सहता से इसका जो बंद भाग है उनको हम चिपका लेंगे इसके बाद ये तो वर्टिकल टाइप का हो गिया लिफाफा इसके बाद हम होरिजेंटल टाइप का यानि कि चोड़ा जैसा चोड़ा भाग का जो लिफाफा होता है उसको हम बनाएंगे तो सबसे पहले हम इसको चिपका लेते हैं देखे ये वाला भाग और ये वाला भाग इसको हमें चिपकाना है यहां पर गोंद लगा देते हैं और उसके बाद ये वाला पोर्शन में हम गोंद लगाएंगे और इसको इस तरह से चिपका देंगे इसी तरह से दूसरे लिफापा को भी हमें चिपकाना होगा तो इसका ये वाला भाग में गोंद लगाएंगे पूरा हलका हलका लगाना है और ये वाला भाग में भी गोंद लगाना है और उसको चिपका देना है तो इस तरह से ये वर्टिकल टाइप का लिफापा बन गया है अब सेम साइज का पेपर से हमें होरिजेंटल टाइप का ये दो लिफापा बनाना है पेपर दो है अमारे पास, तो इन दो पेपर को बराबर-बराबर मैं रख ले रहा हूँ, उसके बाद इसको फोल्ड करते हैं, इस तरह से, देखे, फोल्ड करने का तरीका को देख लिजे ध्याद से, इसमें निचला फोल्ड को ज़्यादा रखना है, और उपर वाला निचले वाला फोल्ड, उसका निचला भाग होगा, तो यह होरिजेंटल टाइप का लिफावा बनेगा, तो देखे, जिस तरह से मैं फोल्ड कर रहा हूँ, उसी तरह से फोल्ड करना है, यह निचले वाला फोल्ड को टाच करते हुए, उपर वाला फोल्ड को भी लेना है, तो इस तरह से ये हमारा फोल्डिंग हो गया है अब इसको हमें काटिंग करना है उसी तरह से काटिंग करना है जैसा हमने वर्टिकल वाला काटिंग किया था तो फोल्डिंग बराबर हो गया है देखे उपर वाला कम है नीचे वाला ज्यादा है अब यहां से हमें कैची के साथा से इसको काट लेना है वैसा ही जैसा हमने वर्टिकल वाला को काटा था तो इस तरह से चारो और से काट लेना है चारो और इस तरह से काटिंग हो जाने के बाद इसका निचला भाग को हमें सीधा सीधा काटना है वर्टिकल वाला में हमने क्या क्या थे कि थोड़ा से तिर्छा करके काटा था लेकिन इसमें हमें सीधा काटना है तो देखे ये चारो और कटिंग हो गया है तो इसके बाद हम इसको खोल कर देखते हैं इस तरह से ये नजर आएगा तो इसका निचला वाला भाग जो है ये ज्यादा फोल्डिंग वाला जो भाग है उसको हमें कईची के साहता से सीधा काटना है इस तरह से भर्टिकल वाला में हमने क्या क्या तो तिर्चा काटा था इसमें सीधा काटना है तो इस तरह से सीधा इस और भी काट लिया और इस और भी हमें सीधा काट लेना है उसके बाद उपर वाला जो धक्कन है उसको हमें सीधा नहीं काटना है धक्कन को थोड़ा सा तिर्चा काटना है और आप चाहें तो गोल सेप दे सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पर सिर्फ तिर्षा काट कर ही बना रहा हूँ, इस तरह से हमारा काटिंग का काम पूरा हो जाएगा, इसके बाद हम इसको गुलू की सायता से चिपकाएंगे, तो उससे पहले हमें इसको फोल्ड करना होगा, तो फोल्ड करने का तरीका भी देख लिजे, ब साइड वाला फोल्ड को भी आप चाहें, तो राउंड शेप दे सकते हैं, और अगर जल्दी में करना है तो इस तरह से आप सिर्फ सिधा-सिधा काट सकते हैं, और राउंड शेप देना है तो इस तरह से आपको हलका सा कटिंग करना होगा, तो इसके लिए थोड़ा सा एक् तो साइड वाला फोल्डिंग को चिपकाने के लिए आपका जो नीचे वाला फोल्डिंग के बराबर ही गुलू लगाना है आने था वो साइड वाला फोल्डिंग बेक साइड भी चिपक जाएगा इसलिए इसको गुलू लगाने का थोड़ा सा तरीका पर ध्यान देना होगा आपको तो यहां पर देखिए थोड़ा सा मैंने इसका round shape कर दिया है अब हम इस पर glue लगाएंगे तो यहां पर देखिए यह glue लगाने का तरीका यहां से लेकर यह जो folding का भाग है वही तक glue लगाना है यहां पर भी यहां से folding है यहां से हम गुलू लगाएंगे उसके बाद इस और उसके बाद इसको चिपका देंगे अगर पूरा में गुलू लगाएंगे तो वो बेक साइड भी चिपक जाएगा इसलिए गुलू लगाने का तरीका पर थोड़ा सा ध्यान देंगे यहां से शुरू कर रहे हैं और फोल्डिंग जहां तक है निचला वाला वहां तक ही गुलू लगाना है यहां तक बस तो इस तरीका से यह दोनों लिफाफा एक ही पेपर साइज में बनकर तयार हो गया है तो इस तरह से आप जल्दी से लिफाफा बना सकते हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए धन्यवाद